सुकुमार राय bangla साहित्य के एक प्रसिद्ध हस्ताक्षर हैं। उन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से बच्चों के लिए विशाल साहित्य रचा। वे सुप्रसिद्ध फिल्म निर्देशक सत्यजीत राय के पिता भी थे। आइए हम सुनते हैं उनकी एक bangla रचना ठुकेमारी और मुखेमारी का हिंदी अनुवाद। ठुकेमारी और मुखेमारी। पहलवान मुखेमारी का बड़ा नाम था। कहते हैं कि उसके जैसा पहलवान और कोई नहीं था। ठुकेमारी सचमुच का बड़ा पहलवान था। मुखेमारी का नाम सुनकर उसकी ईर्ष्या का कोई अंत न था। आखिर एक दिन जब ठुकेमारी से रहा नहीं गया तो वह कंबल में नौ मन आटा बांधकर उस कंबल को कंधे पर डालकर मुखेमारी के घर की ओर चल दिया। रास्ते में एक जगह बहुत प्यास और भूख लगने पर ठुकेमारी ने कंबल को कंधे से उतारा और एक पोखर के किनारे आराम करने बैठ गया। उसके बाद चौं चौं करके एक लंबे घूंट में पोखर का आधा पानी पी गया और बाकी आधा में आटा मिलाकर उसे भी खा गया। आखिर में जमीन पर लेटकर नाक बजाते हुए सो गया। उसी पोखर पर एक हाथी रोज पानी पीने आता था। उस दिन भी वह पानी पीने आया, लेकिन पोखर को खाली देखकर उसे बहुत गुस्सा आया। पास ही एक आदमी को सोते देखकर उसने उसके सिर पर अपने भारी पैर से लात मारी। ठुकेमारी बोला, ओरे, अगर सिर दबाना ही है तो जरा ठीक से दबाना बाबू। हाथी को तब और भी अधिक गुस्सा आया। वह अपने सूंड से ठुकेमारी को उठाकर जमीन पर पटक कर मारना चाहता था, लेकिन उससे पहले ही ठुकेमारी झटाक से उठा और हाथी राज महाराज को झोले में भरकर चल दिया। कुछ दूर चलकर वह मुखेमारी के घर पहुंच गया और घर के बाहर से चिल्लाने लगा, अरे ओ मुखेमारी, सुना है कि तुम बहुत बड़े पहलवान हो, हिम्मत है तो आकर लड़ो ना। यह सुनकर मुखेमारी जल्दी से घर के पीछे एक जंगल में घुस गया। मुखेमारी की पत्नी बोली, वो तो आज घर पर नहीं है, कहीं पहाड़ ढकेलने गए हैं। ठुकेमारी बोला, यह उसे देकर कहना कि इसका मालिक उसके साथ लड़ना चाहता है। यह कर उस कहकर उसने हाथी को उछालकर उसके आंगन में फेंक दिया। यह सब देखकर घर भर के लोग भौचक्के रह गए, लेकिन मुखेमारी का होशियार लड़का जोर से चिल्लाने लगा, ओ मारे, इस दुष्ट आदमी ने मेरी तरफ एक चूहा फेंक दिया, क्या करूं बोलो तो।
उसकी माँ बोली, डरने की कोई बात नहीं, तुम्हारे पिताजी आकर उसे उचित शिक्षा देंगे। अभी तो झाड़ू लेकर उस चूहे को फेंक दो। यह बात कहते ही झाड़ू का झप झप शब्द हुआ और लड़का बोला, ये लो, चूहा तो नाली में गिर गया। ठुकेमारी ने सोचा, जिसका लड़का ऐसा, वह निश्चय ही मेरी बराबरी का होगा। घर के सामने एक ताड़ का पेड़ था, उसी को उखाड़ कर ठुकेमारी ने पुकार कर कहा, ओरे लड़के, अपने पिताजी से कहना कि मुझे एक छड़ी की जरूरत थी, इसलिए यह लेकर चल दिया। लड़का एकदम से बोल उठा, ओ माँ, देख रही हो, वो दुष्ट आदमी पिताजी की दातुनी उठाकर लेकर भाग गया। दतुनी शब्द सुनकर ठुकेमारी की आंखें आलू के जैसे बड़ी हो गईं। उसने सोचा, कोई जरूरत नहीं है बाबू उस आदमी के साथ झगड़ा करने की। वह तभी झटपट उस गांव को छोड़कर अपने गांव की ओर भाग गया। मुखेमारी ने घर आकर बेटे से पूछा, क्यों रे, वह आदमी गया क्या? लड़का बोला, वह उस ताड़ के पेड़ को लेकर भाग गया। तूने कुछ कहा नहीं? लेकर चला गया तो मैं भला उसे और क्या बोलता। यह बात सुनकर मुखेमारी बहुत गुस्से से बोला, करम जले, तूने मेरा बेटा होकर मेरा नाम डुबा दिया, जरूरत पड़ने पर दो बात भी नहीं बोल सकता। जा, आज ही तुझे ले जाकर मैं गंगा में फेंक दूंगा। यह कहकर वह नालायक लड़के को गंगा में फेंकने के लिए चल दिया। लेकिन गांव गंगा तो गांव के पास नहीं थी, बहुत दूर है। मुखेमारी चलता है चलता है और सोचता है, बेटा जब रोना पीटना करेगा तब उसे बोलूँगा, अच्छा इस बार तुझे छोड़ दिया। लेकिन लड़का तो रोता भी नहीं, कुछ बोलता भी नहीं, वह तो बड़े आराम से कंधे पर चढ़कर गंगा की ओर चल रहा है। तब मुखेमारी उसे भय दिखाकर बोला, अब और देरी नहीं है, गंगा बस आ ही गई है। लड़का झट से बोला, हाँ पिताजी, पानी के बहुत छींटे पड़ रहे हैं। यह सुनकर मुखेमारी चकित हो गया। वह तुरंत बेटे को कंधे से उतार कर बोला, जल्दी से सच सच बोल, तो उस आदमी से तूने कुछ कहा कि नहीं? लड़का बोला, उसे तो मैंने कुछ नहीं कहा, मैं तो माँ से चिल्लाकर बोला था कि दुष्ट आदमी पिताजी की दतुनी लेकर भाग गया। मुखेमारी जोर से हंसकर उसकी पीठ थपथपाते हुए बोला, शाबाश बेटा, बाप का बेटा। धन्यवाद।